नारा दिया Hooda ने चौधर का, और कहीं उस नारे में लोग बहक गए, उसकी वजह से दो बार उनके लोग जीत गए। कितने ऐसे मौके आए हैं जिनमें भूपेंद्र सिंह Hooda जो है सरकार का बचाव करता है। तो लोग कांग्रेस से नफरत करते हैं, बीजेपी से नफरत करते हैं। वो तो Hooda ने एक गेम खेली थी, उसमें वो कामयाब हो गया।
एक तीसरे मोर्चे का जिक्र किया गया, अब वो तीसरा मोर्चा जो है क्या बन पाएगा चुनाव से पहले या चुनाव के बाद में, ये क्या अभी तक तय हुआ है? हरियाणा में तो आपके साथ इकट्ठा होने के लिए तो हमें कोई पार्टी हम माने के नज़र भी नहीं आ रही है। कांग्रेस जो है वो उस ओर है, jjp उस ओर है सर, फिर बीजेपी है, मुश्किल होगी ना ये तो।
इनको नेता मानता कौन है? ये नेता कहाँ है बेचारे?
जैसे परिवर्तन पदयात्रा आपकी अलग-अलग हिस्सों में जा रही है, भुड्डा बेल्ट में भी गई, जिसका मैं जिक्र करूँ रोहतक एरिया में, बड़ौदा, कथूरा, इस तरह के जो गांव रहे, वहाँ का क्या माहौल रहा सर?
बड़ौदा हुआ, कथूरा हुआ, आपका बड़ौदा विधानसभा क्षेत्र हुआ, ये Hooda बेल्ट नहीं है। ये तो चौधरी देवीलाल की बेल्ट थी, चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की थी। ये तो एक नारा दिया Hooda ने चौधर का, और कहीं उस नारे में लोग बहक गए, उसकी वजह से दो बार उनके लोग जीत गए। अब नहीं, वो बेल्ट हमारी थी, हमारी है, हमारी रहेगी। अब लोग फिर से इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी के साथ जुड़ेंगे और मैंने आपको बताया ना, बड़ा परिवर्तन करेंगे। Hooda की लोगों को समझ में आ गई कि Hooda कांग्रेस का एजेंट है। आपके सामने है, कितने ऐसे मौके आए हैं जिनमें भूपेंद्र सिंह Hooda जो है सरकार का बचाव करता है। तो लोग कांग्रेस से नफरत करते हैं, बीजेपी से नफरत करते हैं। वो तो Hooda ने एक गेम खेली थी, उसमें वो कामयाब हो गया, लेकिन अब लोगों के समझ में आ गई, अब नहीं जाएंगे लोग।
लेकिन ये भी मानते हैं कि अभी फिलहाल इनेलो की जो परिस्थिति है, बागड़ी बेल्ट में तो मान ले कि उनके पास जनाधार है, इधर का हिरवाल एरिया हो गया, देशवाली बेल्ट हो गया, या फिर हम दूसरे हिस्सों की बात करें, वहाँ पर इनेलो इतनी मजबूत नहीं है।
आप गई नहीं मेरे ख्याल वहाँ पे। इस यात्रा में आप आते, नूह के इलाके में देखते, पलवल का एरिया जो जिसको आप एक तरह से मथुरा का इलाके के साथ जोड़ करके देखते हो, वहाँ देखते, फरीदाबाद देखते, गुड़गांव देखते, झज्जर देखते, सब जगह लोगों में उत्साह था। लोग बहुत बड़ा परिवर्तन करेंगे। परिवर्तन का मतलब ये नहीं है कि कोई सिर्फ सरसा हिसार फतेहाबाद में होगा, पूरे प्रदेश में होगा।
तो आगे की प्लानिंग आपकी किस तरह से होगी, या फिर क्या परिवर्तन, जिस तरह से हम स्कूल की बात करें, आज भी बहुत सारे ऐसे ग्रामीण इलाके हैं तीन दिन में जहाँ पर पानी आता है सर, बिजली चौबीस घंटे की अगर बात करें तो दिन में पाँच से छः घंटे काफ़ी ग्रामीण ग्रामीण एरिया ऐसे हैं जहाँ पर आती है, तो आपका क्या प्लान रहेगा?
चौधरी देवीलाल ने एक नारा दिया था बिजली पानी का प्रबंध और भ्रष्टाचार बंद हो, हम उनके नारे को साकार करेंगे। बिजली हमारे राज में 24 घंटे मिलती थी, ये तो मैनेजमेंट पे डिपेंड करता है, शाम को ठीक हो जाएगा सिस्टम। हमारे वक्त में जब चौटाला साहब चीफ मिनिस्टर थे, केवल फरीदाबाद का पावर प्लांट था, यमुनानगर का नया बना था, चालू भी नहीं हुआ था, पानीपत का होता था, उसके बावजूद 18 से 20 घंटे लाइट थी। अब तो बहुत सारे पावर प्लांट बन गए ने, खेदड़ बन गया, यमुनानगर बन गया, आपका झाड़सी बन गया, झाड़ली जो है वो बन गया, और बहुत सारी बिजली अब अलग-अलग कंपनियों से भी परचेज़ की जाती है। उसके अलावा सोलर सिस्टम बहुत हो गया, तो अब तो कोई दिक्कत है ही नहीं। लाइट का सिस्टम तो आदमी थोड़ी सी मैनेजमेंट ढंग से करेगा, 24 घंटे लाइट मिल जाएगी।
सर, बार बार एक तीसरे मोर्चे का जिक्र किया गया, अब वो तीसरा मोर्चा जो है क्या बन पाएगा चुनाव से पहले या चुनाव के बाद में, ये क्या अभी तक तय हुआ है?
अगर नहीं बना और बीजेपी सत्ता में आ गई तो नेता फिर आपको बाहर नहीं मिलेंगे, सारे जेल में होंगे, सब ईडी के हाथ में होगा। बहुत राजनीति का दुरुपयोग होगा फिर देश में। अगर ये नेता चाहते हैं कि देश में भाजपा सत्ता से बाहर हो तो इनको इकट्ठा होना ही पड़ेगा। अगर नहीं इकट्ठा हुए, स्वार्थी बने रहे, तो मैंने बता दिया ना, इमरजेंसी से भी ज़्यादा बुरा हाल हो जाएगा इनका।
तो हरियाणा में तो आपके साथ इकट्ठा होने के लिए तो हमें कोई पार्टी हम माने के नज़र भी नहीं आ रही है। कांग्रेस जो है वो उस ओर है, jjp उस ओर है सर, फिर बीजेपी है, मुश्किल होगी ना ये तो।
इनको नेता मानता कौन है? ये नेता कहाँ है बेचारे? ये तो स्वार्थी है। मैंने बताया ना कि स्वार्थी जब हो जाता है आदमी, वो फिर केवल अपनी सोचता है। स्वार्थियों के लिए कोई जगह नहीं राजनीति में।
तो फिर आप किसी दूसरे राज्य की पार्टी के साथ जुड़ेंगे, उनका भी तो जनाधार नहीं है ना, संघर्ष आपको और तीन गुणा करना पड़ेगा सर।
कोई खास बात नहीं है, हमारे संघर्ष लिखा हुआ है। चौधरी देवीलाल ने संघर्ष करके डिप्टी प्राइम मिनिस्टर के पद तक पहुंचे। आप चिंता ना करो इस बात की, हमारे वाले संघर्ष की। इस चीज़ की चिंता जिनको करनी चाहिए वो करें। हमने संघर्ष का ही रास्ता चुना था हमेशा, और संघर्ष के बलबूते पे सरकारें बनाई, आगे भी बढ़ाएंगे।